Hey guys, this is Rahul, welcome to another video lecture of SQL series. तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो लेक्चर में constraints के बारे में पढ़ा था कि आपने कि हमें कितने टाइप्स के constraint SQL में यूज करने हैं और कितने टाइप्स के constraint SQL में होते हैं, इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में देखा था, Theory Part देखा था हमने। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे कि constraint को कैसे ऐड करें, मीन्स उसका यूज कैसे करें, constraint को अल्टर कैसे करें और constraint को ड्रॉप कैसे करें, ठीक है। constraint को देखना भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। ओके, तो स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग अपना एप्लीकेशन एक्सप्रेस। ओके, तो अभी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेता हूँ, then SQL workshop, then SQL commands. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक टेबल क्रिएट करेंगे सप्लायर नाम का, जिसमें हम लोग constraints भी ऐड करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से एक क्यूरी टाइप कर लेता हूँ टेबल क्रिएट करने की, साथ में मैं constraints भी वहां पे टाइप करता हूँ, ठीक है। फिर मैं आपको constraints के बारे में समझाता हूँ। ओके, तो देखो आप लोग जैसा कि देख पा रहे होगे मैंने क्यूरी टाइप कर लिया हूँ। मैंने यहाँ पे टाइप किया सबसे पहले create table सप्लायर। तो मैं यहाँ पे एक सप्लायर नाम का टेबल बना रहा हूँ जिसमें मैंने देखो सप्लायर टेबल का नाम दिया हूँ। तो देखो आप लोग देख पा रहे होगे कि कैपिटल लेटर में लिखा हूँ, ठीक है। तो कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर का मैं आपको कुछ थोड़ा सा माइनर डिफरेंस बताऊंगा आगे के समय में। ओके, तो देखो मैंने अभी पैरेंथेसिस में फील्ड्स डिक्लेयर कर दिया, फील्ड्स के साथ साथ में मैंने constraint भी डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे फील्ड दिया हूँ एस अंडरस्कोर है, ठीक है। यहाँ पे जो गैप गैप दिख रहा होगा ना आपको, ये नाम के बीच में ये अंडरस्कोर है। तो मैंने यहाँ पे S underscore I D I D एक बनाया मैंने सप्लायर के लिए, जो कि आपकी Primary Key होगी, ठीक है। उसमें मैंने डेटा टाइप क्या दिया, नंबर दिया, जिसमें मैं फाइव नंबर इतना आईडी क्या कर सकता हूँ, एंटर कर सकता हूँ। देन मैंने यहाँ पे लिखा constraint supplier underscore P underscore key, okay. Then मैंने दिया Primary Key. तो जैसा कि हमने इसके पहले के वीडियोस में create table जो किए थे उसमें मैंने आप लोगों को डायरेक्ट Primary Key लिखा था, ओके। लेकिन यहाँ पे मैंने लिखा हूँ constraint और ये मैंने कुछ नाम दे दिया। तो क्या होगा, Primary Key जो constraint है ये constraint स्टोर हो जाएगा, ठीक है। एक नेम से स्टोर हो जाएगा, वो नेम रहेगा आपका supplier underscore P underscore key, ठीक है। इस नेम से क्या हो जाएगा, वो constraint स्टोर हो जाएगा, ठीक है। देन इसके बाद में मैंने कुछ लास्ट नेम, फर्स्ट नेम ये कुछ मैंने बनाया हूँ fields, okay, columns, then S address वगैरह। तो इसमें मैंने कुछ constraint नहीं दिया। देन मैंने बनाया एस अंडरस्कोर सी टी, उसमें मैंने दिया डेटा टाइप varchar टू और उसमें मैंने बनाया constraint कौन सा, सप्लायर चेक, ये सी एच के ये मैंने नाम दिया हूँ, ठीक है। constraint का नाम दिया हुआ, ये constraint का नेम है। constraint का नेम देने के लिए हम लोग यूज करते constraint और फिर हम लोग नेम देते। तो constraint कौन सा यूज कर रहे, चेक। अब ये चेक करेगा एस सी टी मीन्स इस कॉलम में, इस फील्ड में, एस सिटी इस फील्ड में आपका दिल्ली, नोएडा, हैदराबाद, बैंगलोर, चंडीगढ़ जैसे जो सिटीज है ये होने चाहिए, ठीक है, Check constraint के थ्रू। देन मैंने कुछ दिया एस स्टेट, ठीक है। एस स्टेट में मैंने यूज किया varchar टू डेटा टाइप का, और यहाँ पे भी एक constraint दिया मैंने Default Constraint, ठीक है। अगर मैं कोई स्टेट का नाम नहीं डालता हूँ तो मेरा डिफॉल्ट में कौन सा नाम जाएगा, दिल्ली नाम जाएगा, ओके। देन एस फोन भी मैंने कुछ बनाया, ठीक है, फील्ड जिसमें हम लोग मोबाइल नंबर डालेंगे, जिसमें मैंने constraint का नाम दिया, ठीक है, constraint और constraint का नाम दिया।
ठीक है, जिसमें नॉट Null और यूनिक होना चाहिए। मीन्स हमारा जो, हम जो मोबाइल नंबर देने वाले हैं वो हमेशा यूनिक भी होने चाहिए, मीन्स अलग होना चाहिए, और नॉट Null भी होना चाहिए, मीन्स हम लोग वहाँ पे कोई Null वैल्यू एंटर नहीं कर सकते। ओके, अब आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने आप लोगों को इसके पहले के वीडियो में बताया था कि जो Primary Key होती है ये नॉट Null और यूनिक होती है, ठीक है, नॉट Null और यूनिक का कॉम्बिनेशन होती है Primary Key. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे Primary Key का यूज क्यों नहीं किए, तो आपको बता दूं कि हम लोग एक टेबल में सिर्फ एक ही Primary Key का यूज करते हैं। ओके, तो इसीलिए हमने नॉट Null और यूनिक अलग अलग यहाँ पे दिए। देन आफ्टर मैंने क्या किया, एक constraint बनाया, ठीक है, अलग से बनाया। अभी मैंने यहाँ पे क्या किया था, कॉलम नेम दिया था और कॉलम नेम के साथ साथ ही उसको constraint मैंने वहाँ पे डिक्लेयर कर दिया था। लेकिन अभी मैंने क्या किया, ये अलग से एक constraint बनाया। तो मैंने कैसे बनाया वो देखो, मैंने टाइप किया constraint, ओके, constraint टाइप किया, देन मैंने यहाँ पे टाइप किया सप्लायर अंडरस्कोर कंपोजिट और फिर अंडरस्कोर यू अंडरस्कोर की। तो ये जो है ये नाम है, constraint का नाम है। ओके, देन मैंने कौन सा constraint दिया हूँ, यूनिक constraint दिया हूँ, किस किस के लिए दिया हूँ, एक है एस एड्रेस कॉलम के लिए दिया हूँ और एक दिया एस सिटी के लिए, एस सिटी, ठीक है। तो ये दो चीज़ों के लिए मैंने ये दो फील्ड्स के लिए जो यूनिक constraint है ये मैंने डिक्लेयर कर दिया। ओके, अलग से मैंने फील्ड में यूज़ किया क्या, नहीं यूज़ किया, मैंने ये अलग से constraint बनाया और मैंने पैरेंथेसिस में ये दो फील्ड्स के लिए constraint को क्या कर दिया, डिक्लेयर कर दिया। कौन सा constraint, यूनिक constraint. हमेशा आपका जो एड्रेस, एस एड्रेस और एस अंडरस्कोर एड्रेस सिटी, ये जो फील्ड है यहाँ पे हमेशा आपका यूनिक डेटा होना चाहिए। ओके, तो देखो ये जो क्यूरी है मैं आपको नोट्स में अवेलेबल करके दूंगा। मैं एक सारी Queries का एक नोट्स बनाने वाला हूँ और उसमें मैं आपको ये क्यूरी दे दूंगा। ओके, तो अभी मैं इसको कर लेता हूँ रन। तो देखो हमारा टेबल क्रिएटेड आउटपुट आ चुका है। अभी हम लोग कौन से कौन से constraint बनाए हैं, ठीक है, वो चेक कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन दिखा देता हूँ। तो अभी हम लोग सबसे पहले डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं टेबल का। तो आपको क्यूरी तो पता है डी ई एस सी, और फिर हम लोग टेबल का नाम देंगे सप्लायर। ओके, सप्लायर, और मैं यहाँ पे कर दूंगा इसको रन। तो देखो सप्लायर टेबल का जो स्ट्रक्चर है, डिस्क्रिप्शन है, वो हमको यहाँ पे दिख रहा है। तो देखो जैसे हमने यहाँ पे फील्ड बनाया आईडी, ठीक है, S underscore I D, S underscore last name, first name, address, city, state, phone, ठीक है, उसका लेंथ दिखा रहा है यहाँ पे, डेटा टाइप दिखा रहा है, प्रिसीजन दिखा रहा है एस आई डी का, ठीक है, नलेबल कौन कौन सी है और कौन सी नलेबल नहीं है, ठीक है, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। तो जैसे एस फोन जो था नॉट Null दिए थे, तो यहाँ पे देखो ये नलेबल है क्या, नहीं है, ठीक है। और डिफॉल्ट भी कुछ दिखा रहा है, हमने एस स्टेट के लिए डिफॉल्ट का यूज़ किए थे। डिफॉल्ट में अगर हम लोग वहाँ पे कोई स्टेट का नाम नहीं डालते तो कौन सा जाएगा, दिल्ली जाएगा। ओके, देन अभी मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ, वो है कि हमारा जो constraints है, ओके, तो constraint का स्ट्रक्चर कैसा होता है वो अभी हम लोग देखेंगे। तो मैं यहाँ पे एक क्यूरी टाइप करता हूँ डी ई एस सी, या फिर आप लोग डिस्क्राइब भी लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे दे दूंगा मैं ऑल अंडरस्कोर में constraints. ओके, इससे क्या होगा कि मैं constraints कैसा होता है, एक स्ट्रक्चर constraint का, उसमें constraint के नाम भी हो सकते हैं, constraint का टाइप भी हो सकता है। ओके, तो अभी हम लोग इसका एक सिंपल स्ट्रक्चर देखेंगे। मैं इसको करूँगा अभी रन। तो देखो ऑल constraint नाम का एक टेबल है जिसमें देखो स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसमें कौन कौन से कॉलम होते हैं, ओनर एक होता है, constraint नेम होता है, constraint टाइप होता है, टेबल का नेम होता है, सर्च कंडीशन, और ये देखो ये काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं ये उसमें होती है, ठीक है, constraint टेबल में। तो अगर मुझे जैसे constraint देखना है हमारे टेबल का, तो उसमें हमें देखो मुझे जैसे constraint का नेम ही देखना है तो मैं देख सकता हूँ, constraint का टाइप देखना है तो वो भी मैं देख सकता हूँ, और उसकी कुछ सर्च कंडीशन भी हो सकती है, टेबल नेम भी हो सकता है, ये हम लोग constraint में देख सकते हैं। तो अभी मुझे जो मैंने constraint बनाया हूँ सप्लाई टेबल में, वो अभी मुझे जैसे चेक करना है, तो मैं अभी कैसे टाइप करूँगा वो देखो। तो मैं क्यूरी टाइप करूँगा सिलेक्ट, ठीक है, और यहाँ पे मैं क्या चेक करना चाहता हूँ, constraint के नेम चेक करना चाहता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे constraint नेम दे दूंगा, constraint constraint नेम। ओके, जो आपका नेम रहेगा ये अंडरस्कोर को लग के आएगा, ठीक है, अंडरस्कोर देंगे और फिर यहाँ पे नेम देंगे, ठीक है। फ्रॉम लिखेंगे इसके बाद में, फ्रॉम एक क्लाउज है, हम लोग इसके बारे में बाद में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। From all constraints, all constraints से ये जो constraint नेम है ये आएगा, तो मैं यहाँ पे दे दूंगा ऑल constraints, अंडरस्कोर लगा के ही constraints, ओके, एस लगेगा यहाँ पे। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे वेयर क्लाउज लगाऊंगा, वेयर क्लाउज, वेयर जो है वो क्लाउज है, इसके बारे में हम लोग बाद में पढ़ने वाले, ठीक है, डिटेल में हम लोग पूरा वेयर के बारे में जानेंगे। तो वेयर मीन्स वहां पे क्या होना चाहिए, वहां पे होना चाहिए आपका जो टेबल नेम है, टेबल नेम जो है ये होना चाहिए आपका सप्लायर, सप्लायर। ओके, तो देखो अभी कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ, जो सप्लायर जो रहेगा टेबल का नेम, इसको हम लोगों को लिखना पड़ेगा सिंगल कोट में। ओके, सिंगल कोट में लिखना होगा। अभी मैं इसको करता हूँ रन, तो देखो यहाँ पे नो डेटा फाउंड लिख के आ रहा है। ये नो डेटा फाउंड क्यों लिख के आ रहा है, अभी इसका मैं आपको रीजन बताता हूँ, ठीक है। असल में जो है ये सप्लायर जो है, ठीक है, ये नाम जो है ये गलत आ रहा है इस क्यूरी में, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे कैपिटल में टाइप की है, और जब भी हम लोग यहाँ पे सप्लायर लिखते हैं तो ये ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, कैपिटल हो जाता है और कैपिटल से मैच करता है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये जो सारा जो टेबल का नेम है इसको हम लोगों को कैपिटल में टाइप करना पड़ेगा। ओके, तो देखो मैंने इसको कैपिटल में टाइप कर दिया। अब हम लोग इसको रन करके देख सकते हैं। तो देखो हमारा जो अभी आउटपुट है वो डिस्प्ले हो चुका है। तो देखो कौन कौन से constraint के नेम है, एक है सप्लायर Unique Key, मीन्स ये एक नाम है, सप्लायर सी एच के अंडरस्कोर और सप्लायर पी के। तो ये जो सारे constraint है ये हमारे कौन से टेबल में, सप्लायर टेबल में बने हुए हैं। ओके, ये सी, ये तो कुछ पहले से बना होगा, ठीक है। तो इतने हमने constraint यहाँ पे बनाए हैं सप्लायर टेबल में, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोगों को और भी चीज़ें अगर देखनी है, ठीक है, हमको सबको सारे ही चीज़ें देखनी है, ठीक है, सारे कॉलम्स देखने हैं, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लगा देता हूँ स्टार। ओके, स्टार लगाने से मैं सारे कॉलम देख सकता हूँ। तो देखो कौन कौन से कॉलम्स आपके सप्लायर टेबल के constraint में है, ठीक है, मीन्स constraint के सारे कॉलम यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ओनर कौन है, प्रो कोड है, ठीक है। और जैसे constraint नेम दिखा रहा है यहाँ पे, constraint टाइप दिखा रहा है, मीन्स यूनिक यूनिक कुछ होना चाहिए, ठीक है, Primary Key वगैरह। देन यहाँ पे सर्च कंडीशन भी दिखा रहा है, और, और भी काफ़ी चीज़ है यहाँ पे, आर ओनर है और स्टेटस, डिफरेंशिएबल और काफ़ी सारी चीज़ें, ठीक है। ये तो उतनी काम की नहीं है, बट ये चीज़ें काम की है, ठीक है। constraint नेम हो गया, constraint टाइप हो गया और टेबल नेम हो गया। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, जो हमने constraint बनाए हैं वो हम लोग चेक कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम लोग देखेंगे कि आप लोग कैसे constraint को ड्रॉप कर सकते हो, कैसे ऐड कर सकते हो और कैसे अल्टर कर सकते हो। ओके, तो जैसे कि हमने यहाँ पे बहुत सारे constraint ऐड कर दिए, अब मैं आपको एक constraint ड्रॉप करके बताता हूँ, ठीक है। सिंपली हम लोग एक constraint ड्रॉप करेंगे। जैसे कि आप लोगों को दिख पा रहा होगा supplier underscore P underscore key, ये Primary Key के लिए हमने एक constraint का नेम डिक्लेयर किए थे। किसके लिए किए थे? एस आई डी के लिए, मीन सप्लायर के आईडीज के लिए। ओके, तो मैं इसको अभी कर देता हूँ ड्रॉप, ठीक है। तो ड्रॉप करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे लिखना होगा अल्टर टेबल, ठीक है। अल्टर टेबल लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि हम लोग टेबल में कुछ मॉडिफिकेशन कर रहे हैं। अल्टर टेबल लिखूंगा, सप्लायर लिखूंगा यहाँ पे, सप्लायर। ओके, सप्लायर लिखने के बाद मैं यहाँ पे लिख दूंगा ड्रॉप, और ड्रॉप लिखने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा constraint. Constraint लिखने के बाद में मैं यहाँ पे टाइप करूंगा सप्लायर, ठीक है, ये जो ये वाली की है, ठीक है, supplier underscore P underscore key, इस constraint को मुझे जैसे ड्रॉप करना है, डिलीट करना है, तो ये मैं यहाँ पे टाइप करूंगा। जैसे मैं यहाँ पे टाइप करूंगा सप्लायर, सप्लायर क्या था, फिर underscore P underscore key. Okay, अभी मैं इसको कर दूंगा रन। तो देखो टेबल अल्टर्ड ये लिख के आ गया है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो ये constraint है ये डिलीट हो चुका होगा। अभी सपोज अगर मैं फिर से अपने constraint देखता हूँ, तो देखो मैं हिस्ट्री में जाके वाली क्यूरी को फिर से रन करता हूँ, ठीक है, ये क्यूरी मैं भी फिर से रन करता हूँ, तो देखो हमारा जो Primary Key वाला जो constraint है वो डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो देखो अभी हम लोग डिस्क्रिप्शन भी, भी चेक कर लेते हैं। मैं यहाँ पे डी एस सी टाइप कर लेता हूँ, सप्लायर, सप्लायर, ठीक है, इसको करेंगे हम लोग रन। तो देखो जो एस आई डी था यहाँ का जो Primary Key है ये गायब हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे कुछ ऐसा Primary Key बता रहा है क्या, नहीं बता रहा है। अभी क्या करेंगे हम लोग, ऐड करेंगे constraint. ओके, तो ऐड करते हैं अभी constraint किसके लिए, एस आई डी के लिए, कौन सा वाला, Primary Key वाला। ओके, तो ऐड करने के लिए आपको सेम वही क्यूरी, वैसे ही क्यूरी यूज़ करना होगा, ठीक है। अल्टर टेबल करना ही होगा आपको, क्योंकि हम लोग टेबल में मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, तो अल्टर टेबल लिखूंगा मैं यहाँ पे, और यहाँ पे लिखूंगा सप्लायर। ओके, देन यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, हमने इसके पहले ड्रॉप लिखे थे, अभी मैं यहाँ पे लिखूंगा ऐड। ओके, ऐड क्या करना है, constraint ऐड करना है, तो constraint लिख दूंगा मैं यहाँ पे। देन इसके बाद में constraint का हम लोग नाम दे देंगे, तो मैंने जैसे नाम मुझे देना है supplier, okay, supplier, supplier underscore P K, suppose ऐसे दे दिया मैंने, ठीक है। सप्लायर अंडरस्कोर Primary Key है वो, ठीक है, ये ऐसा मैंने नेम दे दिया। देन मैं वहाँ पे लिखूंगा Primary Key, Primary Key जो रहेगा हमारा constraint रहेगा, ठीक है। कौन से फील्ड को देनी है, मीन्स कौन से कॉलम को आपको देनी है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ एस अंडरस्कोर आई डी, ठीक है, एस अंडरस्कोर आई डी इस कॉलम को मैं Primary Key देना चाहता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे अभी इसको पैरेंथेसिस को क्लोज कर दूंगा और मैं इसको अभी कर दूंगा रन। तो देखो टेबल अल्टर्ड आ गया है, मीन्स हमारी जो क्यूरी है वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। अभी मैं डिस्क्रिप्शन देखता हूँ, ठीक है, डिस्क्रिप्शन देखेंगे हम लोग, D S C supplier. Okay, अब मैं इसको कर दूंगा रन। तो देखो एस आई डी के लिए Primary Key हमने दे दी है, ठीक है। अभी ये Primary Key है, नलेबल है क्या, नहीं है। ओके, तो Primary Key अप्लाई हो चुकी है। अभी जैसे मैं अगर चेक करना चाहता हूँ उसको, तो मैं ये वाली क्यूरी टाइप करूँगा, ठीक है, constraint चेक करने के लिए, और यहाँ पे मैं इसको चेक कर सकता हूँ। देखो ये बन गया है अपना Primary Key वाला constraint. ओके, तो देखो आप लोग इस तरीके से constraint को ऐड कर सकते हो। ओके, अभी मैं आपको बताऊंगा कि अल्टर कैसे करें, मीन्स Modify कैसे करें constraint को। तो जैसे कि शायद आपको याद होगा कि हमने एक फील्ड बनाई जिसमें हमने Default Constraint दिए थे, ठीक है, जिसमें हमने दिल्ली दिए थे। अभी हमको सपोज उसको चेंज करना है, ठीक है, दिल्ली की जगह दूसरा नाम देना है, तो उसके लिए क्यूरी कैसे टाइप करें वो अभी देखेंगे। तो मैं Modify करूँगा, ठीक है, तो इसके लिए सेम क्यूरी अल्टर टेबल तो करना ही होगा। अल्टर टेबल, अल्टर टेबल, कौन सा टेबल, सप्लायर टेबल। ओके, तो सप्लायर टेबल दे दूंगा और यहाँ पे मैं क्या टाइप करूंगा, Modify. ओके, यहाँ पे आपको टाइप करना होगा Modify. किसको Modify करना है, जो एक सिटी टेबल था, ठीक है, आ, हम लोग डायरेक्ट उसमें ही चले जाते हैं ना, डिस्क्रिप्शन देखते हैं सबसे पहले, सप्लायर। तो ये देखो एस स्टेट, सॉरी स्टेट था, ठीक है, एस स्टेट क्या था, दिल्ली था, ठीक है। यहाँ पे डिफॉल्ट पे क्या दे रहे थे हम लोग, दिल्ली दे रहे थे। तो अभी मैं इसको चेंज कर दूंगा। तो चेंज करने के लिए अल्टर टेबल, ओ कुछ गलत हो गया, अल्टर टेबल सप्लायर। ओके, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग Modify, स्पेस देंगे और जो फील्ड है हमारी, ठीक है, जैसे एस स्टेट है ये दे देंगे, एस स्टेट लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। देन यहाँ पे मैं डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट लिखूंगा, डिफ़ॉल्ट। ओके, तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे होगे कि मैंने डिफ़ॉल्ट में दे ली दिया हूँ। अभी जैसे मुझे यहाँ पे करना है महाराष्ट्र, तो मैं यहाँ पे महाराष्ट्र लिख देता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पे महाराष्ट्र लिख दिया और मैं इसको सिंगल कोट से क्लोज कर दूंगा। देन मैं इसको अभी करता हूँ रन। तो देखो टेबल अल्टर्ड हो चुका है। अभी मैं डिस्क्रिप्शन चेक करता हूँ, D E S C supplier. अब इसको मैं करूँगा रन। तो आप अब देख पा रहे होगे कि जो हमारा एस स्टेट जो ये वाली फील्ड थी, ये वाला कॉलम था, यहाँ पे जो डिफॉल्ट वैल्यू हो गई है वो महाराष्ट्र हो गई है। ठीक है, अगर हम लोग कोई वैल्यू अगर एंटर नहीं करते तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली क्या चले जाएगी, महाराष्ट्र वैल्यू चले जाएगी। ओके, तो ये हो गया आपका constraints का लेक्चर। ओके, यहाँ पे आपका constraints का एंड होता है। आप लोग कैसे constraint ऐड कर सकते हो, आप लोग कैसे constraint देख सकते हो, कैसे constraint ड्रॉप कर सकते हो, कैसे उसको Modify कर सकते हो, इस वीडियो में हमने देखा। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप लोग मुझे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हो या फिर आप लोग कमेंट में भी मुझे पूछ सकते हो। ओके, तो स्टॉप करते हैं अभी के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, खुद का ख्याल रखो।